इंडिया लाइंस के एक चारा छोर ने ये कहा कि मोधी का कोई परिवार नहीं हम है मोधी का परिवार ये नौजवान है मोधी का परिवार अरे जिसका परिवार 140 करोड का है उसका बाल भी बाका नहीं हो पाएगा अगर 140 Yo Göra 2020 उन्हें की परिवार होती तो इतना अन्याय क्यों किया रही किसानएं के साथ छंविकों के साथ इतने उन्हाय कहा हैं अपने से प्रधान सेवक के नात्य भारत कहते हैं उस परिवार के लिए जूचते जूचते परिश्रम करते करते आज राजनीती के उस पड़ाओ पर पहुँचे हैं जहां इंडिया लाइंस के एक चारा चोर ने ये कहा कि मोदी का कोई परिवार नहीं आज बड़ी विनमरता से उस चारा चोर तक अगर नाकपूर से आवाज जाए महराश्ची की तो कहना चाहती हूँ हम है मोदी का परिवार ये नौजवान है मोदी का परिवार बोलो उस से कौन है मोदी का परिवार कौन है मोदी का परिवार कौन है मोदी का परिवार अरे जिसका परिवार 140 करोड का है उसका बाल भी बाका नहीं हो पाएगा उस व्यक्ती ने संकल्प लिया है कि ये कर्टब व्यकाल है 2047 तक भारत को पूर्ण रूप से विक्सित बनाना है इसलिए हर युवा को बहार आना है हमारी प्रत्यमिक्ता 140 करोड की जनता है हम भी जनता की आवाज उठा रहे हैं महेंगाई की खिलाफ बेरोजगारी के खिलाफ आर्थिक विश्मताओं के खिलाफ सामाजिक दुरूवी करन के खिलाफ इस जनता से विश्वासगात किया है पिछले दस साल अगर 140 क्रोड जंता उनकी परिवार होती तो कहते है ना भारत मेरा परिवार है तो इतना अन्याई क्यों किया है किसानों के साथ युवाओं के साथ महेराओं के साथ श्रविकों के साथ इतना अन्याई हुआ है पिछले दस साल तो अन्याई काल हुए है भवि यह कोई कोशिश नहीं कि यह कोई कोछिश नहीं ये तो मार्किटिंग के लिए प्रचार के लिए हैं रिब्रांडिंग के लिए हैं और खुद, खुद को विश्वगुरु मानने के लिए स्वधोशित विश्वगुरु है, तो मैं समस्ता हूँ प्रधान मंत्री को सम्मान, प्रधान मंत्री पद को हम सम्मान देते हैं, पर अगर व्यक्ति को हमें सम्मान देना पड़ता है, अगर व्यक्ति चाहता है मुझे स समान मिले तो ऐसा विवाहर करें तो समान जनक हो